Friends, welcome back to my channel. मैं आपका स्वागत करती हूँ अपने चैनल में। तो जैसे ही आपने टाइटल में देख लिया है कि वीडियो किस पर है, तो गाइज आज जो है मैं आपको dry skin की skin care के बारे में कुछ बताना चाहती हूँ। जो मैं करती हूँ वो मैं आपको बताऊंगी। मैं ज़्यादा कोई एक्सपेंसिव skin care नहीं करती हूँ, नॉर्मल जो अपने घर में चीज़ें मौजूद होती हैं।
उन्हीं चीज़ों को फेस पर यूज़ करती हूँ।
चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो। तो सबसे पहले जो है वो अपना चेहरा मैंने अच्छे से जो है क्लीन कर लिया है। फेस वॉश जो मैंने यूज किया है वो पॉन्ड्स का ब्राइटनिंग फेस वॉश है, ओके। और वो मैंने यहाँ पर आपको वीडियो दिख जाएगी, उसकी भी वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी, ठीक है गाइज। मैंने अपना फेस वॉश अच्छे से कर लिया है। तो गाइज अब स्टार्ट करते हैं जो हमें अपनी skin care करनी है। तो सबसे पहले हम एक अच्छा सा मॉइस्चराइजर लेंगे। तो गाइज सबसे पहले मैंने अच्छा सा मॉइस्चराइजर लिया है, ये सेटाफिल का मॉइस्चराइजर लिया है। तो मेरी जो है dry skin है, एक्सट्रीमली dry skin है। मैंने बहुत से मॉइस्चराइजर ट्राई किए हैं बट कोई भी जो है मेरी स्किन के ऊपर बिल्कुल भी सूट नहीं किया है। तो लास्ट में जाके मैंने ये सेटाफिल का ये मॉइस्चराइजर चेक किया, तो मतलब ट्राई किया, मेरी स्किन पर इतने परफेक्टली ये बैठा कि मैं क्या ही बताऊं। लेकिन रोज जैसे लगाते लगाते स्किन को जो है ये ब्लैक कर देता है, हल्की सी जो है सन टैन कर देता है। बट आ, सर्दियों में तो सन टैन तो वैसे भी हो ही जाता है, तो कोई बात नहीं, अपनी skin care के साथ सन टैन हो जाए कोई बात नहीं, लेकिन बीच बीच में हमें केयर भी करनी होती है अदर प्रोडक्ट से, वो भी मैं अभी बता। तो गाइज थोड़ा सा इस मॉइस्चराइजर के बारे में मैं आपको बता देती हूँ। ये सेटाफिल का है। इस प्रोडक्ट को गाइज डॉक्टर भी सजेस्ट करते हैं और ये काफी अच्छा प्रोडक्ट है। इसको यूज करने के बाद आपको कोई भी हाइड्रेशन सीरम सीरम लगाने की जरूरत नहीं है। इसीलिए मैं कह रही हूँ कि मैंने जो अपना skin care, जो नेचुरल जो skin care मैं अपने आप करती हूँ वो ही मैं आपको दिखाने वाली हूँ। तो सबसे पहले ये सेटाफिल का मॉइस्चराइजर है और ये ओनली फॉर dry skin है। और सेटाफिल के ऑयली प्रोडक्ट ही स्किन वालों के लिए भी अलग से उन्होंने प्रोडक्ट बनाए हुए हैं, तो कोई भी लोग जो जिसकी ऑयली स्किन है वो भी वहां से परचेज कर सकते हैं ऑयली स्किन के लिए। ये कोई भी स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, जो मैं एक्चुअल में जो प्रोडक्ट यूज कर रही हूँ सिर्फ वही मैं आपको शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैं इसका थोड़ा सा थोड़ा सा और ले लेती हूँ, बस इससे ज्यादा मैं नहीं लूंगी इसको, ओके। और अच्छे से जो है अपनी अपने चेहरे पर इसको लगा लूंगी और नेक को, आईज को। इस प्रोडक्ट का बेनिफिट गाइज ये है, ये बिल्कुल भी इफेक्ट नहीं किया है, कोई भी डैमेज नहीं की है मेरी स्किन को इसने, बिल्कुल भी नहीं।
ठीक है। और मैंने सुना है कि कई लोगों को ये प्रोडक्ट जो है सूट नहीं आता है, पर मेरी स्किन को तो बहुत अच्छे से सूट आया है और अच्छे से इसको मैंने लगा लिया है और अपनी नेक को भी मैंने नहीं छोड़ा है। तो आप देख सकते हैं सर्दियों के टाइम में हल्के हल्की ब्लैकनेस तो भाई आ ही जाती है। ये हमारा मॉइस्चराइजर हो गया, इसको हमने पाँच मिनट छोड़ दिया है। तो गाइज अब मैं जो है सनस्क्रीन लूंगी। तो गाइज मैंने जो लिया है ममाअर्थ का ये राइस सनस्क्रीन लिया है, ये भी आपकी स्किन को ग्लोइंग करने में काफ़ी हेल्प करता है और इसका जो फॉर्मूला है बिल्कुल लाइट वेट फॉर्मूला है। एक्चुअल में जो मुझे प्रोडक्ट पसंद है बिल्कुल लाइट वेट, मुझे मतलब महसूस ही ना हो मेरे चेहरे पर, इस टाइप के हैं। इसकी भी वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी। और इसका सबसे ज़्यादा बेनिफिट ये है कि ये आपको राइस की इसमें प्रॉपर्टीज मिल रही है। राइस जो है आपकी स्किन को हेल्दी एंड ग्लोइंग बनाने में और रेडिएंट बनाने में काफ़ी बेनिफिट होती है, ठीक है। तो मैं यूज़ कर रही हूँ ये मम्मा अर्थ का राइस वाला और इसका भी हम ले लेंगे, ठीक है। बिल्कुल ख़त्म होने को है ये भी, तो इसके भी हम अच्छे से इतना लेंगे, ओके। और इसको ही अपने चेहरे पर लगाएंगे, ओके। तो मैंने अच्छे से ले ली है और अच्छे से जो है अपने चेहरे पर इसकी मसाज करेंगे। और इसका जो फॉर्मूला है बिल्कुल ही लाइट वेट फॉर्मूला है। दो ही मिनट छोड़ो, दो ही सेकंड में जो है आपकी स्किन पर ये है अच्छे से ब्लेंड हो जाता है और एक हेल्दी ग्लो छोड़ के जाता है। मैंने भी अपनी सनस्क्रीन अच्छे से लगा ली है और इसको लगाए हुए दो से तीन मिनट हो गए हैं। स्किन ने जो है सनस्क्रीन को जो है अब्जॉर्ब कर लिया है। तो अब बात आ गई है लिप बाम पर। तो लिप बाम के लिए मेरे पास दो तीन ऑप्शन है। तो ये जो है लोकल मार्केट में हमें अवेलेबल है वो लिप बाम है। ये हमारा निविया का लिप बाम है। तो गाइस नेक्स्ट जो है ये वैसलीन का लिप बाम है। तो आप कोई भी लिप बाम जो है यूज कर सकते हैं। तो गाइस मैं ये वैसलीन वाला यूज कर रही हूँ, ये भी काफी अच्छी है। तो गाइज अच्छे से मैंने जो है लिप बाम लगा लिया है। बस यही मेरा जो है और डे टाइम का जो है skin care है फॉर dry skin के लिए। इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं करती हूँ। अगर मुझे कहीं बाहर जा skin care के ऊपर मैं अपना मेकअप लगा लेती हूँ, जैसे कि मैं आपको दिखाऊँ तो मैं अब जो है इस टाइम पे ये पॉन्ड्स का, अगर मैं कहीं मतलब अपने घर पे रह रही हूँ और नॉर्मल सा मेकअप लाइटली यही होता है, तो अपना ये पॉन्ड्स का जो है ब्राइटनिंग वाला मॉइस्चराइजर है, इसको यूज़ कर लेती हूँ। और इतना भी ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा ही यूज़ कर लेती हूँ, ओके। और इससे जो है आपकी स्किन पर अच्छा सा ग्लोइंग सा इफेक्ट आ जाता है।
हल्का सा जो हमें नॉर्मल डे के लिए अपना ग्लो चाहिए था वो I think मेरे चेहरे पर आ गया है। मैं कहूंगी कि गाइस जो मेरा चेहरा है बहुत ज़्यादा ऑयली ऑयली सा नहीं है। कई लोग होते हैं बहुत ज़्यादा ऑयली ऑयली सा दिखाते हैं अपने फेस को, बट उस टाइप का फेस मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। जो मेरा skin care है, नेचुरल जो skin care है, ये आपके सामने है। बस मैं इतना ही करती हूँ। इसके बाद जो है मेरी नाइट टाइम की रूटीन वीडियो आने वाली है। मैं अपने नाइट टाइम में किस टाइप का skin care करती हूँ वो मैं आपको दिखाने वाली हूँ, तो उसको भी देखना ना भूले। आई बटन में आपको उसका वीडियो मिल जाएगा या फिर आप मेरे चैनल पर जाकर मेरा वीडियो देख सकते हैं। ठीक है गाइस, वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगी है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब my channel. फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। बाय।